नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल bhagwan lok पर। दोस्तों, अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो इस चैनल को
दोस्तों, भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से 21 जनवरी पुत्रदा एकादशी की सुबह 7:30 बजे अचानक चमक उठेगा। इन छह राशि वालों का भाग्य मिलेंगी अनेक प्रकार की बड्डी से बड्डी खुशखबरी। जी हां दोस्तों, भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी अब 12 राशियों में से इन छह राशि वालों पर 21 जनवरी पुत्रदा एकादशी के दिन बहुत अधिक प्रसन्न हो गए हैं, जिससे अब इन छह राशि वालों के जीवन के सभी दुख दर्द और कष्ट मिटने वाले हैं। और अब इन छह राशि वालों के जीवन में भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आने वाली है अपार खुशियां ही खुशियां, जिससे इन छह राशि वालों का जीवन बदल जाएगा या छह खुश नसीब और भाग्यशाली राशियां कौन कौन सी हैं जिनका भाग्य भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद 21 जनवरी पुत्रदा एकादशी के दिन की सुबह 7 बजे से चमकने वाला है और इन 5 राशि वालों को मिलने वाली है बहुत बड़ी खुशखबरी। इस वीडियो में हम आपको उन राशियों के बारे में बताने वाले हैं, इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देख देखें। बिल्कुल भी इस वीडियो को आप स्किप न करें, क्योंकि यह वीडियो 21 जनवरी पुत्रदा एकादशी के दिन इन छह राशि वालों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है। दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी के सच्चे भक्त इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और कमेंट बॉक्स में जय भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी अवश्य लिख दें, जिससे भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद आपको सीधे प्राप्त हो सके। तो बात करते ही उन भाग्यशाली राशियों के बारे में जिनको भगवान हनुमान जी के आशीर्वाद से बहुत बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी कलयुग में सबसे सक्रिय देवताओं में से एक है। कहते हैं कि भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी अपने भक्तों के हर संकट को हर लेते हैं और उनके दुख दर्द दूर हो जाते हैं। जिन्हें भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद मिल जाए तो उनके सारे काम हो जाए। जी हां दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार भगवान विष्णु जी और था लक्ष्मी जी को सृष्टि का पालनहार कहा जाता है और इसमें कोई शक नहीं है कि इस संसार में हर कोई चाहता है कि उन्हें भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद प्राप्त हो और वह सोचता है कि उसके सभी और परेशानियां दूर हो जाएं। जी हां दोस्तों, अब ऐसे में भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपके जीवन के सभी दुख दर्द और कष्ट मिटने वाले हैं। हर कोई सोचता है कि उसके पास ढेर सारा पैसा हो, उसके जीवन में पैसों की किसी भी प्रकार की कोई कमी न हो, लेकिन ऐसा सभी के साथ नहीं होता। किसी के जीवन में सारे सुख मिल जाते हैं तो किसी को थोड़ा भी नसीब नहीं होता। हर मनुष्य का जीवन उतार और चढ़ाव से भरा होता। किसी को कभी सुख मिलता है तो कभी दुख।
जिससे अब इन राशि वालों के जीवन में मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से आने वाली है अपार खुशियां ही खुशियां। दोस्तों, अब मां लक्ष्मी स्वयं इन राशि वालों के घर पधार रही है, जिससे इन राशि वालों के जीवन के सभी दुख दर्द और कष्ट दूर होने वाले हैं और इन राशि वालों को मिलने वाली है अब अपने जीवन में अपार खुशियां, जिससे इन राशि वालों का जीवन बदल जाएगा। और भाग्यशाली राशियां कौन कौन सी हैं जिनके सभी दुख दर्द और कष्ट आज रात से मां लक्ष्मी दूर करने वाली है और यह राशि वाले मालामाल होने वाले हैं। इस वीडियो में आपको उन्हीं कुछ खुशनसीब भाग्यशाली राशियों के बारे में बताने वाले हैं, इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें। बिल्कुल भी इस वीडियो को आप मिस न करें, क्योंकि यह वीडियो इन राशि वालों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है। वीडियो को आगे शुरू करें। सबसे पहले महालक्ष्मी के सच्चे भक्त इस वीडियो को एक लायक अभी कर दे। कमेंट बॉक्स में जय मां लक्ष्मी अवश्य लिखते हैं, जिससे मां लक्ष्मी का आशीर्वाद आपको सीधे प्राप्त हो सके। और साथ ही साथ अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे समय समय पर इसी प्रकार की महत्वपूर्ण ज्ञानवर्धक जानकारी आप लोगों तक पहुंच सके। और ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करीब दोस्तों बात करते हैं उन खुशनसीब और भाग्यशाली राशि के बारे में जिनके सभी दुख दर्द और कष्ट आज रात से मां लक्ष्मी दूर करने वाली है और यह राशि वाले होने वाले हैं। अब ढंग से मालामाल चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते ही हैं कि हर एक इंसान अपने भविष्य को लेकर काफी सजग रहने की कोशिश करता है और इस दुनिया में हर व्यक्ति अपने भविष्य को जान एक ही उत्सुकता भी रखता है, क्योंकि मनुष्य के जीवन में ग्रहों की चाल का बहुत बड़ा महत्व माना गया है। इनकी चाल से सीधा हमारे सामान्य जीवन पर असर पड़ता है। किसी ग्रह की दशा बदलने से राशियों की दशा भी निरंतर बदलती रहती है। इसी क्रम में इस बार एक ऐसा महासंयोग बन रहा है जिसमें मां लक्ष्मी स्वयं बारह राशियों में से कुछ राशि वालों की किस्मत चमकाने वाली है। दोस्तों, देवी लक्ष्मी को धन की देवी कहा जाता है और कहा जाता है कि इनकी कृपा जिसके भी ऊपर हो जाती है उसका जीवन खुशियों से भर जाता है। यह बात तो हम सभी जानते हैं, इस दुनिया में सभी एक बराबर नहीं होते। किसी की अमीरी और गरीबी उसकी मेहनत पर निर्भर करती है। अगर कोई गरीब पैदा हुआ है तो वह अपनी मेहनत से अमीर बन सकता है। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो चाहे अमीर हो या फिर गरीब, उनके अंदर धन कमाने की चाहत बाकी सबसे अधिक होती है। ऐसे में हमारे ग्रह नक्षत्रों में कोई भी परिवर्तन होता है तो उसका असर कुछ राशियों पर सकारात्मक तो कुछ राशियों पर नकारात्मक असर पड़ता है। ज्योतिष के मुताबिक फिर ऐसा महासंयोग बन रहा है जब बारह राशियों में से अब इन राशि वालों की किस्मत खुद मां लक्ष्मी चमकाने वाली है। दोस्तों, मां लक्ष्मी अब इन राशि वालों पर बहुत अधिक प्रसन्न हो गई है, जिससे इन राशि वालों के भाग्य और धन भाव को प्रबल स्थितियां प्रदान करेंगी। इस महासंयोग के बनने से अब इन राशि वालों को भारी धन लाभ हो सकता है।
दोस्तों, आज जिन भाग्यशाली राशियों के बारे में हम बात कर रहे हैं, जिन खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों को मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से अनेकों प्रकार के लाभ, धन लाभ और बड़ी बड़ी सफलताओं की प्राप्ति होने वाली है, उन भाग्यशाली राशियों में से जो पहली राशि है वह राशि है वृश्चिक राशि वालों को बता दें कि मां लक्ष्मी की कृपा से आपकी किस्मत चमक जाएगी। आपकी घर में खुशियों का माहौल होगा। मां लक्ष्मी की लगातार आपके ऊपर कृपा बनी रहेगी, जिससे पारिवारिक समस्याएं दूर होंगी। मां लक्ष्मी की कृपा से इस राशि के लोगों को धन लाभ होगा और व्यापार में भारी मुनाफा होगा। साथ साथ धार्मिक कार्य आपके समय पर पूरी होंगी और घर परिवार में भी कोई धार्मिक कार्य संपन्न हो सकता है। नए कार्य को करने के लिए इस समय आपके लिए बहुत ही अनुकूल है। मां लक्ष्मी की कृपा से इस राशि के लोग कर से भी मुक्त हो जाएंगे। आकस्मिक धन लाभ के अनेक को योग मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से वृश्चिक राशि वालों आपके लिए बन रहे हैं। मां लक्ष्मी की कृपा से आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। मां लक्ष्मी की कृपा से ही आपके हर कार्य सफल होंगी और नौकरी में प्रमोशन और वेतन वृद्धि के भी योग्य हैं। कहना गलत नहीं होगा। वृश्चिक राशि मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से आप इस समय आपके लिए बहुत ही अच्छा साबित होगा। समय का भरपूर लाभ उठाएं। इस लिस्ट में जो अगली राशि आती है वह राशि है मेष राशि। मेष राशि वालों को बता दें कि महालक्ष्मी की कृपा से आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे। मां लक्ष्मी की कृपा से व्यापार के क्षेत्र में किए गए प्रयास आपकी सफल होंगे। नौकरी की दिशा में चल रहा प्रयास जल्द ही सफल हो जाएगा। मां लक्ष्मी की कृपा से व्यापारी वर्ग के लोगों को काफी धन लाभ प्राप्ति के संकेत नजर आ रहे हैं। जीवन साथी की तरफ से खुशखबरी आपको मिलने वाली है। मां लक्ष्मी की कृपा से इस राशि के लोगों के व्यापार में वृद्धि होने की संभावना है। साथ ही साथ मेष राशि वालों को सामाजिक क्षेत्र में सफलता प्राप्त होगी। इस राशि के जो लोग विद्यार्थी हैं उनको शिक्षा के क्षेत्र में सफलता प्राप्त होने की संभावना बन रही है। इसके साथ ही आपके द्वारा किए गए प्रयास आपकी सबसे बड़ी मुश्किलों का समाधान होगा। आप जो भी प्रयास करेंगे उसमें आपको पूर्ण रूप से सफलता प्राप्त होगी। मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से मेष राशि वालों आपके लिए समय बहुत ही अच्छा है। जब उसको जो लोग विदेश में जाकर नौकरी या पढ़ाई करने को लेकर सपना देख रहे हैं, वे सपना इनका जल्दी ही पूरा हो सकता है। मां लक्ष्मी की कृपा से आपके सभी कार्य पूर्ण होंगे। जो लोग नया वाहन या मकान खरीदने को लेकर कोई योजना बना रहे हैं तो योजना इनकी अवश्य सफल होगी। दोस्तों, मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से आपके जो भी इच्छाएं हैं वे सभी इच्छाएं पूर्ण होंगी, जिससे आपके घर परिवार में होंगी अपार खुशियां ही खुशियां। तो इस लिस्ट में जो अगली राशि आती हैं वे राशि है मिथुन राशि। दोस्तों, मिथुन राशि वालों को बता दें धन की देवी माता लक्ष्मी आपके ऊपर बहुत अधिक प्रसन्न है। आपके ऊपर मां लक्ष्मी की अपार कृपा दृष्टि बनी रहेंगी, जिसकी वजह से ही आपके जीवन में आने वाली धन से संबंधित सभी परेशानियां दूर होंगी। आप अपने कार्यक्षेत्र में सफलता प्राप्त करेंगे। मां लक्ष्मी की कृपा से धन कमाने के मार्ग में आने वाली बाधाएं दूर होंगी। आप अपने कार्य क्षेत्र में तेजी से आगे बढ़ेंगे। आपके जीवन में चारों तरफ से अब पैसों का आगमन होगा। आय के नए स्रोत मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से आपको प्राप्त होंगे। नौकरी पेशा वाले लोगों की आय में वृद्धि होने के साथ साथ पदोन्नति प्राप्त होने की पूरी संभावना बनी हुई है। व्यापार में अचानक धन लाभ के योग बन रहे हैं। आकस्मिक धन लाभ मिथुन राशि वालों आपको हो सकता है और गृहस्थ जीवन में सुख शांति रहेंगी। मां लक्ष्मी की कृपा से आपके जीवन में खुशियां ही खुशियां होंगी। मां लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर बन रही है। जो अगली राशि आती है वे राशि है तुला राशि। तुला राशि वालों को बता दें कि आपके ऊपर मां लक्ष्मी की लगातार कृपा दृष्टि बनी हुई है, जिसकी वजह से आपके जो भी कार्य काफी सालों से रुके हुए थी वे सफलतापूर्वक पूरे होंगे। अगर आपने किसी को पैसा उधार दिया है तो वे आपको वापस मिलने की पूरी संभावना बनी हुई है। आप अपने सभी कर्जों से मुक्ति पाने में कामयाब रहेंगे। आपके द्वारा की गई कोशिशें सफल होंगी। समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा। माता लक्ष्मी जी की कृपा से आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत बनेगी। व्यापार में अचानक धन लाभ होगा और सुख शांति का वातावरण आपके घर में बना रहेगा। तुला राशि के लोगों के ऊपर मां लक्ष्मी की कृपा बनी रहेंगी। हालांकि आप लोग अपने उग्र स्वभाव पर थोड़ा सीम रखें, यह आपके लिए अच्छा होगा। मां लक्ष्मी की कृपा से आपके सभी कार्य अब बनते चले जाएंगे। साथ ही साथ तुला राशि वालों आपको संतान प्राप्ति का भी सुख मिलेगा। आपके सभी कार्य सफल होंगे। तुला राशि वालों, आप एहसास करेंगे कि समय अब आपके लिए खुशियों भरा है। इस लिस्ट में जो नेक्स्ट राशि आती है वे है कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले लोगों को बता दें कि आपके लिए मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से अब सब कुछ अच्छा होने वाला है, क्योंकि माता लक्ष्मी आपके ऊपर बहुत अधिक प्रसन्न है। मां लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर बन रही है। आपके जीवन में अब खुशियां ही खुशियां प्राप्त होने वाली है। आप अपने जीवन में मां लक्ष्मी का स्मरण करके जो भी कार्य शुरू करेंगे उस कार्य में आपको सफलता प्राप्त होगी। आपको सफल होने से कोई नहीं रोक सकता। बड़े लोगों के सहयोग मिलने से काम आपका आसान होगा। साथ ही साथ यदि आपका कर्ज चढ़ रहा है तो उस कर्ज से भी आपको छुटकारा मिलेगा। मेहनत का अब आपको लाभ मिलेगा। दाम्पत्य संबंधों में मधुरता आएगी। व्यावसायिक क्षेत्र में मनचाही आपको सफलता प्राप्त होगी। मां लक्ष्मी की कृपा से आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत रहेंगी।
व्यापार आपका दिन दोगुनी रात चौगुनी तरक्की करेगा। माता लक्ष्मी का करके आपके जो भी कर रहे हैं वे सभी कर रहे हैं, सफलतापूर्वक पूरे होंगे। आपके घर परिवार में इन खुशियों का माहौल रहेगा। साथ ही साथ जो लोग विदेश में जाकर पढ़ाई करने को लेकर या फिर नौकरी करने को लेकर सपना देख रहे हैं तो उनका यह सपना जल्द ही पूरा होगा। जो लोग नौकरी की तलाश में हैं उनको मनचाही नौकरी मिलेगी। साथ साथ जो लोग नौकरी करते हैं उनको नौकरी में प्रमोशन के साथ साथ वेतन वृद्धि के भी योग्य है। कुंभ राशि वालों कहना गलत नहीं होगा। मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से अब आपको अपार खुशियों की प्राप्ति होने वाली है और आपके जीवन में होंगी अब खुशी है, खुशियां जिससे आपका जीवन बदल जाएगा। दोस्तों, इस लिस्ट में जो गली राशि आती है वह राशि है कन्या राशि। कन्या राशि वालों को बता दें, आपके ऊपर धन की देवी मां लक्ष्मी की विशेष कृपा बन रही है, जिससे आपको आने वाले समय में भारी धन लाभ हो सकता है। या दोस्तों, साथ ही साथ आपको बता दें, जो लोग व्यापार करते हैं उनको व्यापार में मनचाहा लाभ प्राप्त होने वाला है। चारों तरफ से लाभ ही लाभ अब कन्या राशि वालों आपको व्यापार में मिलने वाला है। जो लोग नौकरी की तलाश में हैं उन्हें मनचाही नौकरी मिलने वाली है। जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें नौकरी में पदोन्नति के साथ साथ वेतन वृद्धि के भी योग्य हैं। कन्या राशि वालों मां लक्ष्मी के श्रीनिवास से धन प्राप्ति के को योग्य आपके लिए बन रहे हैं। साथ साथ आपको बता दें, जो समय है अब आपके पक्ष में है, इसका लाभ उठाएं। साथ ही साथ आपकी सभी योजनाएं पूरी होंगी। आप बुद्धि के बल पर परेशानी का समाधान करेंगे। आपके सामने नए विचार भी आ सकते हैं जिन पर आप विचार करेंगे और अपने जीवन में आगे बढ़ेंगे। पैसों से जुड़े सभी मामले में आपको सफलता मिलेगी। पारिवारिक एकता बनी रहेगी। परिवार में वाद विवाद आप उत्पन्न करें तो बेहतर होगा। मां लक्ष्मी की दया दृष्टि से आपके जीवन में आने वाली तमाम प्रकार की परेशानियां दूर होंगी। कहना गलत नहीं होगा। कन्या राशि वालों, मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से अब आपको अपने जीवन में अपार खुशियों की प्राप्ति होने वाली है, जिससे आपका जीवन बदल जाएगा और आपके खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा। तो उसको इस लिस्ट में जो अगली राशि आती है वे राशि है सिंह। सिंह राशि वालों को बता दी कि मां लक्ष्मी की विशेष कृपा आपके ऊपर बंद रही है, जिससे आपके वैवाहिक जीवन में मधुरता आएगी। दाम्पत्य जीवन खुशहाल रहने से मन प्रसन्न रहेगा। नौकरी में पदोन्नति मिलेगी। व्यापार में लाभ के अवसर बनेंगे। अचानक धन लाभ प्राप्ति के योग बन रहे हैं, जिससे आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। वाणी और व्यवहार पर संयम रख कर आप अपने बिगड़े हुए कामों को पूरा करें। इसके साथ ही ऑफिस के काम समय पर पूरे होंगे। आप जितना गरीब लोगों की मदद करेंगे, मां laxmi ki kripa दृष्टि इतनी ही अधिक आपके ऊपर बनी रहेंगी। व्यापार के क्षेत्र में आपको सफलता मिलने के योग नजर आ रहे हैं। आपके मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से इनकम के नए नए स्रोत खुलेंगे। नया वाहन खरीदने के भी योग्य हैं। आपको बता दें कि महालक्ष्मी की कृपा से सिंह राशि वालों अब समय आपके लिए पूर्णता पक्ष में है।
इस समय का भरपूर लाभ उठाएं। समय को अपने हाथ से न जाने दें। या दोस्तों, इस लिस्ट में जो नेक्स्ट राशि आती है वे राशि है वृषभ राशि। आपकी राशि वालों को बता दें कि आपके ऊपर मां लक्ष्मी की कृपा दृष्टि सबसे अधिक बनी हुई है। समय अब आपके लिए अत्यंत लाभकारी साबित होने वाला है। दोस्तों, आप स्वयं ही अपने जीवन में बड़े परिवर्तन देखेंगे। व्यवसाय से जुड़े लोगों को कोई अत्यंत ही लाभकारी होगी। नई योजनाएं लागू करने के लिए समय बेहद शुभ है। जिस भी काम में आप हाथ लगाओगे आपको सफलता अवश्य ही प्राप्त होगी। कम मेहनत से अधिक फल आपको प्राप्त होगा। आप आत्मविश्वास से परिपूर्ण रहेंगे और यह आपके व्यक्तित्व को और अधिक प्रभावशाली बनाएगा। विशेषकर कार्यक्षेत्र में यह आपके लिए अत्यंत लाभप्रद रहेगा। आपके कार्यों को प्रशंसा मिलेंगी, समाज में मान सम्मान बढ़ेगा, परिवार में खुशियों के मौके आएंगे, आपको मानसिक शांति का अनुभव होगा। यह आपके लिए ऐसा भाग्यशाली समय होगा जब आपको लगेगा कि आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी हो रही हैं। इस आनंद को आप महसूस करें और आगे बढ़े। मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से आपके सभी कार्य अब पूरी होंगी। साथ ही साथ आपको संतान प्राप्ति का भी शुभ प्राप्त होगा। जो लोग विदेश में जाकर नौकरी करने को लेकर सपना देख रहे हैं या पढ़ाई को लेकर सपना देख रहे हैं, तो यह सपना इनका जल्द ही पूरा हो सकता है। आपके लिए नए वाहन या फिर नए मकान खरीदने के भी योग्य हैं। चारों तरफ से वृषभ राशि वालों अब आपको लाभ ही लाभ मिलने वाला है। मां लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर विशेष रूप से बन रही है। समय का लाभ उठाएं को हाथ से न जाने दें। जहां दोस्तों यह भाग्यशाली राशियां जिन पर मां लक्ष्मी की विशेष कृपा बन रही है, लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से इन राशि वालों को अपने जीवन में अनेकों प्रकार के लाभ, धन लाभ और बड़ी सफलताओं की प्राप्ति होने वाली है। यूं कहें कि इन राशि वालों की अब लॉटरी लगेंगी। मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से अब इन राशि वालों को चारों तरफ से लाभ ही लाभ म लने वाला है, जिससे इन राशि वालों का जीवन बदल जाएगा और इनकी खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा। कमेंट बॉक्स में जय मां लक्ष्मी जरूर लिखें और वीडियो को लाइक करें।